हाई फ्रेंड्स कीचन के वेश्ट मैटेरियल यानि की कीचन की जो कचड़ी होते हैं सबजी के फल के छिलके चाय की पत्ती इससे देखिए हम कितना अच्छा खाद बनाए हैं और इसमें और कुछ हम नहीं मिलाए हैं जरा सा गोबर मिला दी हैं मिट्टी की भी जरुत नहीं ह हें और अब हम इसमें सबजी लगाएंगे और बेकार सीज में लगाएंगे कोई भी पैसा खर्ष कि हम करने वाले नहीं हैं बढसें सारी बोरि को हमने भर दिया है और इस से हम बढसाद में जो निना करेला लौ step a पम्पकीन वगर सारी सब्जियां जो है हम इसमें लगाएंगे और हम कीचन का एक भी कच्रा बाहर नहीं जाने देते हैं और बोरियों में भर करके उसमें छोड़ी से मिट्टी डाल करके फिर बोरी को बांध देते हैं इस तरीके पे तोड़ा रखते दिना है यह सारी हमने ब इसमें बहुत अच्छे सब्जी हमारे फलेंगे और इसमें ना मिट्टी की जरूरत पड़ी नहीं कुछ की बस थोड़े से नीम के पत्ते वगरे डाल दिये ताकि इसमें कोई किटाडू अगर न जाए और बस थोड़ा सा गोबर की खात सड़ियों गोबर मिला दिये हैं औ इसके बाद बसाध का खतम होगा तो इसमें फीर थोड़े से खाद मिला करके हम ठंडी की भी सब्जी लगा लेंगें को हैं ना कमाल का ए टिफ के हम शमीन मिट्टी सेहरी सब्जी पैदा करें नहीं हम अपने घर की बेकार सीजों से अपने छट पे अच्छा खासा सबजी उगा सकते हैं और 4-6 परिवार आराम से खा सकता है उस सबजी को देखें इसमें सारे हम बोरी भरे हुए सारे विकार धर के चावल के एक बोरी हैं जो कि हम फेकते नहीं हैं उसमें एक सीजन की सबजी आराम से ले लोते हैं प्रेंड्स कि इतनी खाद है और इसमें इतनी अच्छी सबजी होती है लग रहा है कि यह मिट्टी पड़ा हुआ है लेकिन इसमें जरा भी मिट्टी नहीं है उसी समय छिलके मेहिम थोड़ी सी मिट्टी मिला के रखते हैं बाकी थोड़ी सी गोबर की खाद और नीम की पत्ती हम डाले हैं और कुछ नहीं डाले हैं देखेंगे इतना सारा हमारा वेस्ट मेटेरियल तयार है और इसने हम अपना सारा सबजी उगा लेंगे अगर वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करिएगा शेर करिए गार्थ कमेंट करके बताईएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा अब इसमें हम कौन सी सब्सक्राइब लगाएंगे यह भी हम आपके साथ सेयर करेंगे समय समय पर इसे हमारे चैनल पर बने रहेगा थैंक्स फार वाचिंग